हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 16 Heredity and Variation। आज हम लोग इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो फ्रेंड्स, लेक्चर नंबर 1 हमने बोर्ड पे देखा था और उसमें बहुत सारी चीज़ें हमने देखी थी कि क्या होता है क्रोमोसोम, क्रोमोसोम के कौन से कौन से टाइप्स होते हैं, Heredity Variation क्या होता है, ये सभी चीज़ हमने आपको इंट्रोडक्टरी लेक्चर में, पहले लेक्चर में बता दिया था। आज हमारा सेकंड लेक्चर है और इसमें हमें दो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पढ़ना है, जो है डीएनए एंड आरएनए। और ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट वाइज आपको बताने हैं, दैट्स वाई हमने इसको पीपीटी मोड पे लेकर आए हैं आपके लिए। उम्मीद करता हूँ कि आप समझ के लोगे ये चीज़ एंड आपको जितने भी पॉइंट हैं हम लोग, अ, इसको, अ, बताएंगे आपको, और इसके साथ से आप नोट्स भी प्रिपेयर कर सकते हो डीएनए एंड आरएनए के ऊपर, जो कि आपको एग्जाम में पूछ सकता है। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के इस सेकंड लेक्चर की। तो सबसे पहला टॉपिक आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे, जो कि है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। तो डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, जिसको हम लोग डीएनए भी बोलते हैं, तो अगर आपको कोई पूछता है what do you mean by DNA, तो आप बोल देना डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। तो एक तरीके का क्या होता है, न्यूक्लिक एसिड होता है, एनए, डीएनए है, नाम में ही है, एक न्यूक्लिक एसिड है, एक तरीका क्या होता है, एसिड होता है, ठीक है। अब जितने भी क्रोमोसोम होते हैं, कल के दिन मैंने आपको, अ, क्रोमोसोम का मतलब बताया था, जो प-, अ, पहला लेक्चर था, फर्स्ट लेक्चर था, उसको मैंने आपको बताया था कि क्रोमोसोम का मीनिंग क्या होता है। तो क्रोमोसोम जो होते हैं वो किससे बनते हैं, डीएनए से ही बनते हैं। It is made up of DNA. And ये जो एसिड है आपका, यानी कि डीऑक्सीराइबो जो न्यूक्लिक एसिड है, ये एसिड डिस्कवर किया गया था स्विस बायोकेमिस्ट जिनका नाम था फ्रेडरिक मिस्चर, और उन्होंने 1869 में इसकी खोज की थी, उन्होंने डिस्कवर किया था और उन्होंने बताया था कि हमारे क्रोमोसोम के अंदर डीएनए प्रेजेंट रहता है, जो कि आपके कैरेक्टर्स एंड इंफॉर्मेशन को स्टोर करता है एंड उसको, अ, पास ऑन करता है टू द अदर जनरेशन। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे हम लोग आपको और डिटेल में बताते जाएंगे। ओके, और उन्होंने बताया था कि it is found mainly in, कहां पे पाया जाता है, सबसे ज्यादा देखा जाता है कि न्यूक्लियस जो होता है ना, कोई भी सेल की अगर बात करें, और कल के दिन मैंने बताया भी था कि जो क्रोमोसोम होता है वो सेल के न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट रहता है। तो क्रोमोसोम डीएनए से बना है तो ऑब्वियसली हम लोग बोल देंगे कि डीएनए जो है वो ऑटोमेटिकली किस में प्रेजेंट है, न्यूक्लियस में प्रेजेंट है सेल के अंदर, और इसी के लिए इसका नाम जो है न्यूक्लिक एसिड रखा है, क्योंकि न्यूक्लियस के अंदर एसिड प्रेजेंट है तो ऑब्वियसली उसको क्या बोलेंगे, न्यूक्लिक एसिड बोलेंगे। और जो स्ट्रक्चर होता है ना ये डीएनए का, अगर मैं बात करूं, ये जो डीएनए का स्ट्रक्चर होता है ये हर ऑर्गेनिज्म में क्या होता है, सेम होता है। तो जितने भी ऑ-, अ, ऑर्गेनिजम्स होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो जो डीएनए का स्ट्रक्चर होता है वो सब में सेम देखा गया है, बट उसमें इंफॉर्मेशन थोड़े अलग-अलग होते हैं, लेकिन स्ट्रक्चर जो होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है हर एक, अ, लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर। और डीएनए जो होता है वो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है। अभी आपको मैं एक डायग्राम दिखाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि डबल हेलिकल स्ट्रक्चर मतलब क्या होता है, ठीक है। तो ये याद रखना, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर। जैसे कि अगर मैं आपको एक बताने की कोशिश करूँ तो समझ लो आपको इस प्रकार का कुछ स्ट्रक्चर आपको देखने मिलेगा, ठीक है, यानी कि जो लैडर होते हैं ना, स्पाइरल लैडर्स, तो उस प्रकार का डीएनए का स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, जो कि आपको मैं अभी डायग्राम में थोड़ी देर में दिखाऊंगा, ठीक है। ओके, तो ये वाला पार्ट देख पा रहे हो आप लोग, ये वाला part this is called as the DNA, ठीक है, ये डीएनए होता है और इसके अंदर जीन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन जैसे मैंने बोला कि इसके अंदर क्या होता है, डबल लेयर प्रेजेंट रहता है और हर एक स्ट्रैंड की अगर बात करें, एक जो लेयर है, एक एक स्ट्रैंड की बात करें तो इसमें जो है वो मॉलिक्यूल ऑफ डीएनए जो होता है ना, वो किससे बना होता है, बहुत ही छोटे छोटे मॉलिक्यूल से बनता है और जिसको बोलते हैं न्यूक्लियोटाइड। यानी कि ये पूरे के पूरे डीएनए के अंदर छोटे छोटे न्यूक्लियोटाइड प्रेजेंट है और यही न्यूक्लियोटाइड जब आपस में इकट्ठा हुए हैं तब जाके उसका एक स्ट्रैंड जो है डीएनए मॉलिक्यूल का तैयार हुआ है। और ये जो न्यूक्लियोटाइड है, अब इसमें क्या प्रेजेंट होता है, एक न्यूक्लियोटाइड में अगर बात करूँ तो उसमें प्रेजेंट होता है one molecule of nitrogenous base, एक फॉस्फोरिक एसिड प्रेजेंट होता है और दोनों आपस में ज्वाइंट होते हैं एक शुगर मॉलिक्यूल से, यानी कि तीन चीज से बना है, एक नाइट्रोजनस बेस का मॉलिक्यूल है, फॉस्फोरिक एसिड भी प्रेजेंट है और साथ में एक मॉलिक्यूल ऑफ शुगर प्रेजेंट है, और ये तीनों जब मिलते हैं तब बनता है न्यूक्लियोटाइड, और जब न्यूक्लियोटाइड आपस में मिलते हैं तब बनता है आपका एक डीएनए मॉलिक्यूल। तो ये चीज आपको याद रखना है। और जो नाइट्रोजनस बेस हमने पढ़ा अभी अभी, तो नाइट्रोजनस बेस भी जो होते हैं ना वो चार प्रकार के होते हैं, तो वो होता है adenine, guanine, cytosine and thymine. A G C T, shortcut है इसका A G C T, A for adenine, guanine, cytosine, thymine. तो ये आपको याद रखना है, ए जी सी टी हमारे डीएनए में प्रेजेंट रहता है। और एडिनाइन और गुआनिन जो है ना, इसको प्यूरिन्स के नाम से जाना जाता है। तो ए और जी यानी एडिनाइन और गुआनिन जो होते हैं उसको प्यूरिन्स के नाम से जानते हैं, वही साइटोसिन और थायमिन जो है सीटी, जिसको पिरामिडिन्स के नाम पे जानते हैं। तो ये दो टाइप के नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं और ये टोटल चार हो गए। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे डायग्राम में भी आप देख पा रहे हो कि कैसे सेल है, सेल के अंदर न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर आपके क्रोमोसोम है, एंड ये क्रोमोसोम के अंदर प्रेजेंट होते हैं छोटा सा जीन का स्ट्रक्चर, जो कि आपको यहाँ पे मतलब डीएनए का स्ट्रक्चर और उसके अंदर जीन प्रेजेंट होता है। क्लियर है? अब ये जो डीएनए होता है इसमें जैसे मैंने बोला कि न्यूक्लियोटाइड जो होते हैं वो एक चेन जैसा अरेंज होते हैं। कैसे अरेंज होते हैं? इट अरेंज लाइक चेन। जैसे कि आपको देख रहा है, मैंने आपको बोला था कि डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, तो दिख रहा है सीढ़ी जैसा स्ट्रक्चर है, डबल हेलिकल यानी कि दो दो लेयर इसके अंदर प्रेजेंट है। That's why it is called as the double helical structure. और एक चेन जैसा फॉर्म होता है जो एक मॉलिक्यूल बनाता है डीएनए का, और इसके अंदर दो दो थ्रेड्स प्रेजेंट है, एक ये वाला थ्रेड, एक ये वाला थ्रेड्स, तो दो दो थ्रेड्स प्रेजेंट है डीएनए मॉलिक्यूल के, जो कि अगर उसको सीधा कर दिया जाए तो वो कैसा दिखेगा, जो रेल की पटरी होती है ना, सीढ़ी जैसे होती है रेल की पटरी, वैसा आपको दिखेगा अगर इसको हम लोग सीधा कर देंगे तो। क्लियर है? तो देख पा रहे हो आप डायग्राम में, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। और, और ईच रेल यानी कि जो रेल की पटरी जैसा दिख रहा है, हर एक को अगर पकड़ेंगे, each rail is made up of alternatively joined molecules of sugar and phosphoric acid, यानी कि क्या प्रेजेंट है इसमें, शुगर मॉलिक्यूल प्रेजेंट है और फॉस्फोरिक एसिड, ये दोनों चीज मिला के ज्वाइन होके ही यहाँ पे एक एक ये चीज तैयार हुआ है। और ये जो ज्वाइन होते हैं आपस में, ऑब्वियसली कोई भी चीज़ जब ज्वाइन होता है तो कुछ बॉन्डिंग के हेल्प से ज्वाइन होते हैं, तो यहाँ पे दोनों जो ज्वाइन हुए हैं वो हुए हैं हाइड्रोजन बॉन्ड के वजह से, यानी कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग के वजह से ये दोनों आपस में ज्वाइन हुए हैं। और ये जो एडिनाइन होता है हमेशा ज्वाइन होता है थायमिन से, यानी कि जोड़ी जब बनाते हैं, हमेशा याद रखना कि कोई भी नाइट्रोजनस बेसेस ना आपस में जोड़ियां बना के रहते हैं, तो एडिनाइन हमेशा थायमिन के साथ जोड़ी बनाता है और वही साइटोसिन जो होता है वो हमेशा गुआनिन के साथ जोड़ी बनाता है डीएनए में। ठीक है ना, मैं बात कर रहा हूँ डीएनए अभी चल रहा है हम लोग का, आरएनए में कुछ और होता है, हम लोग आगे जो आरएनए आएगा हम लोग उसके बारे में चर्चा करेंगे, लेकिन आपको फिलहाल में ये याद रखना है कि डीएनए में एडिनाइन जो होता है वो टी के साथ, ए टी यानी कि एडिनाइन थायमिन के साथ जोड़ी बनाता है, और साइटोसिन और गुआनिन जो है आपस में जोड़ी बनाते हैं। क्लियर? जैसा कि आपको यहाँ पे दिख भी रहा होगा सी और जी साइटोसिस गुआनिन, ठीक है, फिर ए और T adenine thymine, C G A T C G. तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा हमेशा जोड़ी में ये लोग साथ में रहते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये डीएनए क्या होता है, उसके स्ट्रक्चर्स किस प्रकार होते हैं और क्या क्या इसके अंदर प्रेजेंट होता है, ये आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं जीन्स की। तो डीएनए के अंदर ही जीन्स प्रेजेंट होता है। तो जैसे मैंने बोला कि each chromosome is made up of single DNA, हर एक के अंदर डीएनए मॉलिक्यूल प्रेजेंट रहता है क्रोमोसोम के अंदर। एंड यही जो सेगमेंट ऑफ डीएनए मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, छोटे छोटे टुकड़े जो होते हैं ना डीएनए के अंदर जो प्रेजेंट होते हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, जीन्स। बट अगर देखा जाए तो वैरायटी ऑफ जो सीक्वेंस ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि हम लोग को पता है कि जो डीएनए बन रहा है, डीएनए के मॉलिक्यूल जो बन रहे हैं वो न्यूक्लियोटाइड्स की वजह से बन रहे हैं और phosphoric acid and sugar molecule की वजह से बन रहे हैं। तो इसका जो सीक्वेंस होता है कि किस प्रकार ये लोग अरेंज है, तो अलग अलग तरीके से ये लोग अरेंज हो सकते हैं। तो इनके जो वैरायटीज होते हैं ना, तो ये वैरायटी ऑफ सीक्वेंस जो होता है ना न्यूक्लियोटाइड्स के, इसके हिसाब से अगर बात करें तो अलग अलग different different kinds of genes जो है वो तैयार हो सकते हैं। क्लियर है? जीन्स का फंक्शन की अगर बात करें तो genes control the structure and function cells of the body, ठीक है ना, यानी कि जो भी सेल का परफॉर्मेंस होता है कि सेल क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता है, तो उसका स्ट्रक्चर एंड फंक्शन जो सेल्स का होता है और पूरे बॉडी का जो होता है वो कौन कंट्रोल करता है, जीन्स कंट्रोल करता है, इतना याद रखना है। और जीन्स का काम यह भी है कि it also transmit the heredity characteristic. जैसे मैंने हमने स्टार्ट में आपको बताया था कि हमारे पेरेंट्स से हमा, हमारा कुछ ऑर्गन जो है सेम होता है, जैसे कि कभी हम लोग बोलते हैं ना कि शक्ल अपने पप्पा पे गई है, शक्ल अपनी मम्मी पे गई है, या फिर नाक दादी पे गया है, नानी पे गया है, डैड पे गया है। तो जो भी चीज़ ऑर्गन्स यानी कि जो कुछ सिमिलैरिटीज होती है या फिर डिफरेंसेस होता है उसको बोलते हैं हेरिडिटी का ट्रांसफर होना। तो वो जो हेरिडिटी का ट्रांसफर होता है यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स का ट्रांसफर होता है फ्रॉम पेरेंट्स से लेके बच्चों तक, ऑफस्प्रिंग तक, तो वो किस वजह से होता है, जीन्स के वजह से ही होता है, ये चीज़ याद रखना। और हेंस इसको माना जाता है as a functional unit of heredity. तो हेरिडिटी करवाने में जो मेन सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है, फंक्शनल यूनिट जो होता है, उसका नाम है जीन्स, ये आपको याद रखना है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि जीन्स क्या होता है ये आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों, जो कि है हमारा आरएनए, जिसका नाम है राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। तो what do you mean by ribonucleic acid, RNA जिसको बोलते हैं, राइबो आर न्यूक्लिक एन और ए एसिड, ठीक है। तो ये भी एक most important, second most important nucleic acid माना जाता है पूरे के पूरे सेल के अंदर। जैसे डीएनए पढ़ा तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तो डीएनए था, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड, वैसे यहाँ पे ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूक्लिक एसिड है जिसका नाम है राइबो न्यूक्लिक एसिड। और आरएनए जो होता है ना, it is also made up of ribose sugar. जैसे हमने डीएनए में देखा था कि वो भी नाइट्रोजनस बेसिस, फॉस्फोरिक एसिड और जो शुगर था उससे बना था, तो ये भी सेम है, लेकिन यहाँ पे जो शुगर है वो राइबो शुगर है। डीएनए में क्या था, डीऑक्सी राइबो शुगर था, तो यहाँ पे राइबो शुगर है, फॉस्फेट मॉलिक्यूल्स रहने वाले हैं यानी कि phosphoric acid and all. And यहाँ पे भी नाइट्रोजनस बेस प्रेजेंट है जो कि चार टाइप के होते हैं, कौन से कौन से, adenine, guanine, cytosine and uracil. तो यहाँ पे आपने एक फर्क देख लिया होगा कि डीएनए में हमारा एडिनाइन, गुआनिन, साइटोसिन, थायामिन था, तो ये थायामिन के जगह पे यहाँ पे क्या आ गया, यूरासिल आ गया। तो मतलब कि इन शॉर्ट क्या बोल सकते हैं कि आरएनए में जो थायामिन होता है वो रिप्लेस हो जाता है किससे, यूरासिल से। ये वर्ड आपको याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, हमेशा याद रखना। डीएनए में ए टी सी टी होता है यानी कि एडिनाइन, गुआनिन, साइटोसिन, थायामिन होता है, लेकिन आरएनए में जो थायामिन होता है उसके जगह पे आ जाता है यूरासिल। ये इतना फर्क है डीएनए और आरएनए में।
ठीक है। और यहाँ पे आरएनए में जो न्यूक्लियोटाइड जो प्रेजेंट होता है ना, ये कैसे बनता है, it is form by the combination of ribose sugar, ribose sugar, phosphate molecule और कोई भी इसमें से नाइट्रोजनस बेसिस जब आपस में ज्वाइन होते हैं, इकट्ठा होते हैं, तब जाके बनता है एक मॉलिक्यूल ऑफ न्यूक्लियोटाइड। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ गया होगा। एंड आरएनए की और ज्यादा अगर चर्चा करें और बात करें तो आरएनए जो होता है ना, फंक्शन के हिसाब से तीन हिस्सों में डिवाइडेड है, यानी कि there are three types of RNA. तो तीन टाइप कौन से होते हैं? एक होता है राइबोसोमल आरआरएनए, दूसरा होता है मैसेंजर आरएनए एमआरएनए जिसको बोलते हैं, और तीसरा होता है ट्रांसफर आरएनए जिसको टीआरएनए बोलते हैं। तो ये एक्जैक्टली क्या होते हैं इसको हम आपको एक्सप्लेन करते हैं। तो राइबोसोमल आरएनए नाम से पता चल जाएगा, यानी कि ये जो होता है ना, इसमें क्या होता है, in this molecule of RNA is a component of ribosome, यानी कि आरएनए जो होता है ना, इसमें राइबोसोम का एक कंपोनेंट होता है, राइबोसोम ऑर्गेनल होता है, आपको पता है सेल के अंदर, जो कि आपका प्रोटीन बनाने के लिए हेल्प करता है। तो राइबोसोम क्या करता है, it perform the function of protein synthesis, protein को बनाने में हेल्प करता है। तो ये जो टाइप का आरएनए है ये एक तरीके से मॉलिक्यूल राइबोसोम ऑर्गेनल के अंदर होता है और ये प्रोटीन सिंथेसिस का काम करवाता है। That is why it is called as the ribosomal RNA. Second है एमआरएनए, यानी कि मैसेंजर आरएनए। अब नाम से पता चल जाएगा कि ये कहीं ना कहीं एक मैसेज पहुंचा रहा है। तो ये जो आरएनए मॉलिक्यूल होता है ना, ये जो इंफॉर्मेशन प्रोटीन सिंथेसिस का जो कैरी करता है जीन से लेकर राइबोसोम तक, ताकि वो प्रोटीन बना पाए, तो वो जो मैसेज पहुंचाने का जो काम कर रहा है वो कौन होता है, आर एमआरएनए। सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सा चीज है कि जो राइबोसोमल आरएनए को यहाँ पे सिग्नल की जरूरत थी, यानी कि एक इंफॉर्मेशन की जरूरत थी कि आप अभी प्रोटीन बनाइए, प्रोटीन सिंथेसिस कीजिए, तो वो मैसेज पहुंचाने का जो काम करता है उसको हम लोग बोलते हैं एमआरएनए, यानी कि मैसेंजर आरएनए। और तीसरा जो आखिरी टाइप का आरएनए होता है जिसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसफर आरएनए, टीआरएनए बोलते हैं। तो ये जो आरएनए मॉलिक्यूल होता है ये क्या करता है, जो मैसेज लेके आया था एमआरएनए तो उसको कैरी करता है, उसको लेके जाता है अमाइनो एसिड से लेके राइबोसोम तक, यहाँ पे कैरी कर रहा है, यानी कि लेके जा रहा है। तो वो चीज क्या कर रहा है, एक तरीके से ट्रांसफर कर रहा है। तो यानी कि ये पहुंचाने का काम करता है, ट्रांसफर करने का काम करता है। That's why it is called as the transfer RNA, tRNA. Clear दोस्तों? बहुत सा सिंपल सा फंडा इसको याद रखने का। तो ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। हमेशा एक क्वेश्चन पूछता है कि explain the types of RNA, तो ये आप लिख सकते हो और जरूर से आप लोग को अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि ये पूरा डीएनए क्या होता है, आरएनए क्या होता है, हर एक चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए हमारा वीडियो यहीं पे स्टॉप होता है। Thank you so much for watching this video and उम्मीद करता हूं कि जो भी पार्ट था हमारे डीएनए का, क्या होता है, कैसे होता है, स्ट्रक्चर क्या होता है एंड फंक्शन क्या होता है, एंड साथ ही में आरएनए का, ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो जल्द मिलेंगे हमारे अगले lecture video में, जिसमें हम लोग और भी इसके चैप्टर के अंदर जो बेहतरीन इन्फॉर्मेशन है, यानी कि और भी बहुत सारे पार्ट बचे हुए हैं, तो उसको भी हम लोग कंप्लीट करा देंगे। तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.